हेलो दोस्तों, मैं इंद्रेश यादव आज आप लोगों को आठ तारीख 2022 को करंट अफेयर स्टार्ट करने जा रहा हूँ। और आज का पहला क्वेश्चन है, भारत में भारत से 420 ब्रांड गेज रेलवे रेलवे वैगन खरीदने का समझौता किया है, किस देश ने किया है? तो हमारा है बांग्लादेश। कौन सा देश है? बांग्लादेश। बांग्लादेश ने क्या किया है? समझौता किया है खरीदने का। ब्रांड गेज होता क्या है? ब्रांड गेज हमारा होता ही है कि यह रेलवे की जो पटरियाँ होती हैं, पटरियों की क्या होती है? दूरी होती है। ब्रांड गेज क्या होता है? जो हमारी जो रेलवे की पटरियाँ होती हैं उसकी क्या होती है? दूरी होती है। ठीक है, ये तीन प्रकार की, पहले तो तीन प्रकार की होती है। एक नया जो है ब्रांड गेज आया है, इसको कहते हैं ब्रांड गेज। पहला जो होता है उसको बोलते हैं लाइट गेज। लाइट गेज की जो डिस्टेंस होती है वो छः सौ टेन एम एम की होती है या six hundred ten M M की होती है। नैरो गेज की क्या होती है? Seven hundred sixty two M M की होती है। और मीटर गेज होता है जिसकी डिस्टेंस जो है वन थाउजेंड एम एम होती है। <clears throat> ब्रांड गेज की जो डिस्टेंस होती है one thousand six hundred seventy six M M की होती है। अब थोड़ा हम जानकारी ले लेते हैं बांग्लादेश के बारे में। बांग्लादेश, बांग्लादेश हमारा क्या है? एक पड़ोसी देश है, भारत से लगती है इसकी क्या सीमा जो है। इसकी जो कैपिटल है वो क्या है? ढाका। इसकी जो मुद्रा है वो क्या है? टका। बांग्लादेश की मुद्रा क्या है? टका। यहाँ के जो राष्ट्रपति हैं वो कौन है? अब्दुल हमीद जी हैं। और यहाँ के जो पीएम हैं वो शेख हसीना जी हैं। शेख हसीना यहाँ की क्या है? पीएम है। पीएम का मतलब कौन है? प्रधानमंत्री जी हैं। बांग्लादेश पहले जो हमारा राज्य होता था ये दो भागों में क्या था? एक पूर्वी पाकिस्तान था, एक पश्चिमी, एक पूर्वी पाकिस्तान था और एक क्या था? पश्चिमी पाकिस्तान था। एक क्या था? पश्चिमी, पश्चिमी पाकिस्तान। पश्चिमी जो हमारा बांग्लादेश था वो पश्चिमी पूर्वी पाकिस्तान का हिस्सा था, पूर्वी पाकिस्तान का। उन्नीस सौ इकहत्तर में जब भारत ने पाक, पाकिस्तान से इसको बांग्लादेश को क्या कर दिया? आज़ाद करवा दिया जो है, ठीक है, आज़ाद करवा दिया। उसके बाद बांग्लादेश में प्रांतों की संख्या कितनी है? बांग्लादेश में टोटल प्रांत जो हैं वो हैं कितने? बांग्लादेश में आठ प्रांतों की संख्या है। सबसे लंबी नदी कौन सी है यहाँ की? जो सुरमा नदी सबसे लंबी नदी है। सुरमा क्या है? सबसे लंबी नदी है। सबसे बड़ी झील यहाँ की क्या है? कप्टाई झील। कप्टाई झील यहाँ की क्या है? सबसे बड़ी झील है। और सबसे ऊंचा पर्वत जो है साका होंग कोंग है। साका होंग कोंग है जो साका होंग क्या है यहाँ का? सबसे बड़ा, सबसे ऊंचा पर्वत है। <clears throat> राष्ट्रीय खेल यहाँ का क्या है? कबड्डी। कबड्डी यहाँ का क्या है? राष्ट्रीय खेल है जो है।
ठीक है, जो राष्ट्रीय खेल है। अब इसकी जो सीमा है, बांग्लादेश की सीमा जो है किन दो देशों के साथ लगती है? एक भारत के साथ लगती है और एक, एक भारत के साथ और एक, एक भारत के साथ लगती है और एक लगती है म्यांमार के साथ। दो राज्यों के साथ इसकी सीमा लगती है। भारत से जो बांग्लादेश है पाँच राज्यों के साथ अपनी सीमा साझा करता है, पाँच राज्यों के साथ सीमा साझा करता है। इसमें कौन-कौन से राज्य हैं? अब इसका हम जो हमारा पूर्वी भारत है उसका मैप बनाते हैं तो यहाँ मेघालय से करता है, फिर इधर ये हमारा बांग्लादेश, यहाँ पे कौन सा बांग्लादेश होता है। बांग्लादेश इधर भी साझा करता है, इससे मेघालय से भी करता है। त्रिपुरा, त्रिपुरा के तीनों तरफ से, त्रिपुरा एक राज्य है जिसको त्रिपुरा को तीनों तरफ से क्या किया, घेरा हुआ है। त्रिपुरा को क्या किया है, तीनों तरफ से घेरा हुआ है। कौन? हमारा बांग्लादेश। बांग्लादेश असम से, मिजोरम से, पाँच राज्यों से टोटल सीमा साझा करता है। अब अगले स्टेप पे चलते हैं। जो बांग्लादेश है, बांग्लादेश, बांग्लादेश के राष्ट्रपिता, जैसे भारत में राष्ट्रपिता महात्मा गांधी जी को कहा जाता है, उसी तरह से बांग्लादेश में भी एक राष्ट्रपिता के नाम से जाना जाता है जिसको शेख मुजीबुर रहमान कहा जाता है। इन्होंने ही ये जो पहले राष्ट्रपति या इन्होंने ही क्या किया था, आज़ाद करवाया था जो है बांग्लादेश को, इसीलिए इन्हें क्या कहा जाता है, शेख मुजीबुर रहमान। बांग्लादेश विजय दिवस जो है सोलह दिसंबर को मनाता है। बांग्लादेश शोक दिवस जो है पंद्रह अगस्त को क्यों मनाता है शोक दिवस? क्योंकि इस दिन एक ही परिवार के सभी लोगों की क्या की गई थी, डेथ कर दी गई थी, इसलिए जो पंद्रह अगस्त को क्या मनाता है, शोक दिवस के रूप में मनाता है। अब इसके साथ हमारे कुछ सैन्य अभ्यास भी हैं, जैसे संप्रीति हो गया, संप्रीति, संप्रीति, संप्रीति भारत और बांग्लादेश के बीच होता है। बांगो सागर भी भारत और बांग्लादेश के बीच होता है। शांति अग्रसेन जो युद्धाभ्यास है ये भी भारत और बांग्लादेश के बीच होता है, भारत और बांग्लादेश के बीच होता है। फिर इसमें कुछ एक चलती है, क्या चलती है, ट्रेन चलती है, जिसका नाम है, कुछ ट्रेनें भी बांग्लादेश और भारत के बीच में चलती हैं। इसमें क्या है, थ्री पैसेंजर ट्रेन चलती हैं, जिसमें 2008 में एक मैत्री एक्सप्रेस करके चली थी, 2017 में बंधन एक्सप्रेस चली थी और 2021 में अभी करंट अफेयर का सबसे मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है मिताली एक्सप्रेस। मिताली एक्सप्रेस भारत और बांग्लादेश के बीच चलाई जाती है। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा जो फेनी नदी, एक क्या है? फेनी नदी करके, फेनी नदी। फेनी नदी जो है, फेनी नदी पे एक मतलब सेतु का निर्माण हो रहा है, जिसको बोलते हैं पुल। पुल का निर्माण हो रहा है भारत और त्रिपुरा के, क्या करेगा? भारत, बांग्लादेश और त्रिपुरा को जोड़ने का काम करेगा। बांग्लादेश और त्रिपुरा को क्या करेगा? ये जोड़ने का काम करेगा। बांग्लादेश और त्रिपुरा को जोड़ने का काम कौन करेगा? जो है मैत्री सेतु। मैत्री सेतु किस नदी पर बना हुआ? फैनी नदी पर बना हुआ। इस चीज़ को याद करके दिमाग में रख के चलना है। नेक्स्ट पेज पे चलते हैं। नेक्स्ट पेज हमारा क्या कह रहा है? नेक्स्ट पेज पे है जेएनयू। जेएनयू जो है पहली, जेएनयू की पहली महिला कुलपति किसे बनाया गया है? जेएनयू की पहली महिला कुलपति शांति श्री धुलीपुड़ी को बनाया गया है। शांति श्री धुलीपुड़ी जी को बनाया गया है, ठीक है। और अब पढ़ते हैं जेएनयू की स्थापना। जेएनयू की स्थापना जो है, सॉरी एक मिनट, जेएनयू की स्थापना जो है, जेएनयू की स्थापना 12 अप्रैल 1969 में हुई थी। इसकी जो स्थापना मतलब संस्थापक जो थे वो मोनिशा राजा जी थे। इसका जो हेडक्वार्टर है वो कहाँ है? दिल्ली में है। इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? दिल्ली में है, ठीक। अब आता हूँ O N G C, O N G C, O N G C. थोड़ा इसके बारे में कुछ जो महिलाएं थी उन मतलब अभी तक जो करंट अफेयर में है उनके बारे में थोड़ा सा पढ़ लेते हैं। ओ एन जी सी की पहली महिला अध्यक्ष अलका मित्तल को बनाया गया है। सेल की पहली महिला शोभा मंडल जी को बनाया गया है। N H A national highway authority of India, national highway authority of India ये जो है अलका उपाध्याय जी को बनाया गया है। दिल्ली स्पोर्ट यूनिवर्सिटी की कुलपति पहली महिला कुलपति जो कर्णम मल्लेश्वरी जी को बनाया गया, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। राष्ट्रीय महिला खेल आयोग रेखा शर्मा जी को बनाया गया है। पांचों क्वेश्चन में से एक कंफर्म है, कहीं ना कहीं आपके किसी न किसी एग्जाम में ज़रूर पूछेगा, इसलिए विशेषकर ध्यान दीजिएगा। और अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। अब बाबा, अब बाबा art of self defence training कार्यक्रम शुरू किया है। यह कार्यक्रम जो है कर्नाटक राज्य द्वारा शुरू किया गया है। कर्नाटक की जो कैपिटल है वो बंगलुरु है। इनके जो राज्यपाल हैं वो थावर चंद्र गहलोत हैं। मैं एक क्वेश्चन पे कम से कम पाँच या छः क्वेश्चन बता के चलता हूँ, इसलिए पाँच क्वेश्चन कराता हूँ। कम से कम टोटल जो है कम समय में कम से कम आपको कितना नहीं तो पच्चीस से तीस क्वेश्चन मिल जाते हैं जो है। फिर अब बाबा, अब बाबा ग्यारह नवंबर को एक जयंती मनाई जाती है। अब बाबा ग्यारह नवंबर को अब बाबा की जयंती मनाई जाती है। एक महिला थी जो है फिर इस यहाँ के जो सीएम हैं, कर्नाटक के सीएम कौन है? कर्नाटक के सीएम है बसवराज बोम्मई, ये भी हाल ही में बने हैं कर्नाटक के सीएम जो है बसवराज बोम्मई जी, ठीक है। नेक्स्ट पेज पे चलते हैं, नेक्स्ट पेज पे चलते हैं sir ji, next page, next page पे हमारा क्या है, नेक्स्ट पेज, नेक्स्ट पेज पे है हमारा कर्नाटक। कर्नाटक में सबसे ज़्यादा चंदन के पेड़, कर्नाटक में सबसे ज़्यादा चंदन के पेड़, मतलब चंदन सबसे ज़्यादा कहाँ पाया जाता है? कर्नाटक में, एक तरह से मान लीजिए। जो कर्नाटक में कुछ नेशनल पार्क हैं उनके बारे में आइए पढ़ लेते हैं। जैसे बनेरघट्टा नेशनल पार्क, एनपी का मतलब जो शॉर्ट फॉर्म में लिखा उसका मतलब नेशनल पार्क होता है, ठीक है, ध्यान दीजिएगा, ये नहीं कि एनपी एनपी क्या है फिर। और Anshi national park, Anshi national park Karnataka में, बांदीपुर नेशनल पार्क कर्नाटक में, Kudremukh national park, Nagarhole national park. Karnataka में एक उत्सव मनाया जाता है, लोक उत्सव, कंबाला, कन्फर्म पूछता है, NTPC हो गया और NTPC जैसे हो गया, lekhpal हो गया, इन सब exam में इससे क्वेश्चन जरूर आता है, lekhpal, ठीक है, इन सब exam में जरूर आता है। तो इसलिए कंबाला कभी, और सबसे बड़ी बात है किसकी दौड़ होती है, भैंसों की दौड़ होती है, ये इम्पोर्टेंट है। मैसूर दशहरा हो गया, लोक नृत्य हो गया, करगा हो गया, यहाँ का लोक नृत्य यक्षगान होता है, मोस्ट इंपॉर्टेंट ये भी है, यक्षगान भी क्या है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है यक्षगान। अब नेक्स्ट पे काफ़ी उत्पादन में प्रथम स्थान किसका है? प्रथम स्थान कर्नाटक का है। प्रथम स्थान किसका है? कर्नाटक। कर्नाटक का क्या है? प्रथम स्थान है। काफ़ी उत्पादन में प्रथम स्थान किसका है? कर्नाटक का है। और जो भारत का पहला चंदन संग्रहालय खोला गया है मैसूर के कर्नाटक में, ठीक, मैसूर के कर्नाटक में। दुनिया, अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। ये वाला हमारा दुनिया के तीसरे सबसे बड़े ब्रांड स्टेडियम, सॉरी ब्रांड नहीं, बड़े क्रिकेट स्टेडियम की आधारशिला तीसरा नंबर का था जो है जयपुर में। इसकी जो क्षमता, मतलब जो दर्शक आएंगे देखने के लिए, उनके बैठने की जो क्षमता हमारी है वो पचहत्तर हज़ार है। पचहत्तर हज़ार, पचहत्तर हज़ार दर्शक क्या कर सकते हैं, बैठ सकते हैं, तीसरे नंबर का। लेकिन प्रथम विश्व में जो है, विश्व में प्रथम स्थान पे कौन है? विश्व में नरेंद्र मोदी स्टेडियम, जो हमारा नरेंद्र मोदी स्टेडियम है, यहाँ पे लिखा गया है नरेंद्र मोदी स्टेडियम गुजरात में है और एक लाख दस हज़ार लोगों को बैठने की क्षमता है। सेकंड नंबर का है Melbourne stadium, Melbourne cricket ground, इसमें एक लाख लोगों को बैठने की क्षमता है, यह ऑस्ट्रेलिया में स्थित है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं।
एक देश एक राशन कार्ड, यह योजना है one nation one ration card, one nation one ration card, ठीक है। इसमें जो पैंतीसवां राज्य बना है छत्तीसगढ़। पहला राज्य बना था गुजरात। गुजरात हमारा सबसे पहले गुजरात ने लॉन्च किया इस, इस योजना को। फिर उसके बाद पैंतीसवां राज्य छत्तीसगढ़ बना गया। छत्तीसगढ़ के सीएम हैं भूपेश बघेल जी, राज्यपाल हैं अनसुईया उइके, ठीक है। आज हमारा यहीं पे समाप्त करते हैं। जय हिंद, जय भारत। थैंक्स आप लोगों को। इसी तरह से आप लोग लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करिए प्लीज़। अच्छा लगे तो ज़रूर बताएं कमेंट बॉक्स में। Thank you.